नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है BookPillow YouTube चैनल पर, जहां पर हर हफ्ते आपको stock market, personal finance and investing related high qualities videos मिलती है। आज की वीडियो में हम सभी stock market के बेसिक समझने वाले हैं और मैंने इस वीडियो को इतना सिंपल रखा है जिससे कि ये जो एब्सोल्यूट बिगिनर है stock market में वो बहुत कुछ सीख सके बस इस वीडियो से। तो वीडियो की शुरुआत मैं आपसे एक क्वेश्चन से करूंगा कि जब आप मार्केट वर्ड सुनते हैं तो सबसे पहले आपके मन में क्या आता है। मे बी ये आ सकता है कि एक ऐसी जगह जहां पर सेलर्स कुछ बेच रहे हैं और बायर्स कुछ खरीद रहे हैं। उसी तरह stock market भी एक ऐसी जगह है जहां पर आप स्टॉक्स की ट्रांजैक्शंस करते हैं, जिससे कि कोई स्टॉक्स बेच रहा है और कोई उसे खरीद रहा है। आप पूछेंगे कि अब ये स्टॉक्स क्या होता है, जिसे हम शेयर भी कहते हैं। इसका डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है कि a stock is a security that represents the ownership of a fraction of a company. यानी अगर आप किसी कंपनी के स्टॉक्स खरीदते हैं तो आप कुछ हिस्सा उस कंपनी में ओन करते हैं, क्योंकि कंपनी को आपसे पैसे मिल रहे हैं तो वो उस पैसे को अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करता है और अगर प्रॉफिट हुआ तो उनकी कंपनी की स्टॉक्स की वैल्यू बढ़ जाती है, जिसे हम कैपिटल एप्रिसिएशन कहते हैं। और वो अपने प्रॉफिट को अपने शेयर होल्डर के साथ शेयर भी कर सकता है, जिसे हम डिविडेंड कहते हैं। एक व्यक्ति है जिनका नाम है श्याम। उन्हें अपनी कंपनी के लिए फंड्स की जरूरत है क्योंकि उन्होंने प्लान किया है कि अपनी कंपनी को ग्रो करना है आने वाले कुछ सालों में। हो सकता है कि आप ये रिकमेंड करेंगे कि श्याम को शायद बैंक से लोन लेना चाहिए, लेकिन इसके लिए श्याम को फिर इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। लेकिन अगर श्याम अपनी कंपनी को पब्लिक कर देता है जिससे कि लोग उस कंपनी की शेयर्स या स्टॉक्स खरीद सकते हैं, इस सिचुएशन में श्याम को कोई भी इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। और मान लेते हैं कि उसकी कंपनी ने कुल सौ रुपए प्रॉफिट किया, तो फिर कंपनीज उस प्रॉफिट का करती क्या है? वो दो चीजें करती हैं। पहला है रिटेन्ड अर्निंग्स, जहां पर प्रॉफिट का कुछ हिस्सा वो अपने पास ही रखती है, उसे अपनी कंपनी की डेवलपमेंट में इन्वेस्ट करती है। और दूसरा है डिविडेंड देती है अपने शेयर होल्डर्स को। तो ऐसे काम करता है stock market, बिल्कुल सिंपल शब्दों में। यहाँ एक और सवाल आपके मन में ये आ सकता है कि क्या कोई भी प्राइवेट कंपनी पब्लिक हो सकती है? तो इसका आंसर है हाँ, लेकिन the Securities and Exchange Board of India ने कुछ रिक्वायरमेंट्स रखी है, जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट है अपने सारे फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स को पब्लिक करना, जो एक इन्वेस्टर को हेल्प करता है ये डिसाइड करने में कि क्या उन्हें उस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। अब हमें नेक्स्ट सीखना पड़ेगा स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है। स्टॉक एक्सचेंज एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको फैसिलिटीज मिलती है कि आप कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्ट कर सको और उसे ट्रेड कर सको और भी अदर सिक्योरिटीज को आप ट्रेड कर सके। एक स्टॉक को तभी सब खरीद सकते हैं जब वो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हो। तो स्टॉक एक्सचेंज को हम एक ऐसी जगह कह सकते हैं जहां पर stock buyers and stock sellers मिलते हैं। इंडिया में दो सबसे मेन स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, पहला है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एंड दूसरा है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज।
सेंसेक्स और निफ्टी के बारे में आपने कभी ना कभी सुना ही होगा। सेंसेक्स में इंडिया के टॉप थर्टी कंपनीज लिस्टेड होती हैं जो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन से आती है। वहीं निफ्टी फिफ्टी में इंडिया के टॉप फिफ्टी कंपनीज होती हैं और इन दोनों को इंडेक्स कहते हैं। क्योंकि stock market का ट्रेंड पता करने के लिए आप सारी कंपनीज की एनालिसिस तो नहीं कर सकते हैं, इसीलिए सेंसेक्स एंड निफ्टी आपको stock market का सिचुएशन बताता है कुछ सैंपल्स के हेल्प से, जो मैक्सिमम टाइम सही होता है क्योंकि टॉप कंपनीज का ही सैंपल लिया गया है। अब आते हैं stock market में क्या क्या फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स ट्रेड होते हैं। बेसिकली stock market में आप चार फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स को आप ट्रेड कर सकते हैं। पहला है शेयर्स, दूसरा है म्यूचुअल फंड्स, तीसरा है बॉन्ड्स और चौथा है डेरिवेटिव्स। चलिए ब्रीफ में समझते हैं इन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में। नंबर वन है शेयर्स। शेयर्स के बारे में हमने सीख ही लिया कि ये कंपनीज इशू करती है फंड्स रेज करने के लिए और आप इसे खरीद एंड बेच सकते हो। म्यूचुअल फंड एक इनडायरेक्ट तरीका है स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने के लिए, जिसमें आप अपने पैसे एक फंड मैनेजर को एलोकेट करते हो या उसकी कंपनी को देते हो जो आपके पैसे को डिफरेंट जगह पे इन्वेस्ट करके आपको रिटर्न्स देती है। उसके लिए आपको एक एडिशनल चार्जेस देने पड़ते हैं। म्यूचुअल फंड्स उनके लिए बेस्ट है जिनके पास टाइम की कमी है। तीसरा है बॉन्ड्स। बॉन्ड्स एक तरीके का कॉन्ट्रैक्ट होता है, जब आप इसमें इन्वेस्ट करते हो तो आपको एक फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट के साथ पैसे मिलते हैं। मोस्टली ये सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट इशू करती है अपने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए। चौथा है डेरिवेटिव्स, जिसका मतलब है कि आप फिक्स्ड प्राइस पे फ्यूचर में किसी भी शेयर्स को खरीदेंगे या बेचेंगे। जैसे शेयर्स की प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, इससे डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट काफी आपके लिए काम कर सकता है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिसे किसी भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को फिक्स्ड प्राइस पे ट्रेड करना है। तो अब आते हैं stock market में इन्वेस्ट कैसे करें। stock market में इन्वेस्ट करने के लिए
आपको सबसे पहले अपना एक डीमैट अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, जिससे कि आप कंपनीज के शेयर्स खरीद सके। जैसे पैसे रखने के लिए आपके पास सेविंग्स अकाउंट होना चाहिए, वैसे ही आपको अपने शेयर्स को स्टोर करने के लिए एक डीमैट अकाउंट चाहिए होता है। और डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए आपको एक ब्रोकर को चुनना होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये डिसाइड कर लीजिए कि आपको कितनी बार अपने पैसे इन्वेस्ट करना है stock market में। क्या आपको रेगुलर इन्वेस्ट करना है या हर हफ्ते या हर महीने या जब आपके पास पैसे होंगे तब आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो जब बात आती है इन्वेस्ट कौन से प्लेटफॉर्म से करें, तो मैं बिगिनर्स को मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूँ फाइव पैसा डॉट कॉम। ऐसा मैं इसीलिए करता हूं क्योंकि फाइव पैसा डॉट कॉम इंडिया के टॉप ब्रोकर्स में से एक है। इसमें आपको सिर्फ उसी मंथ का मेंटेनेंस चार्ज पे करना होता है जिस मंथ में आप ट्रेडिंग करोगे, जो बाकी ब्रोकर्स तीन सौ से हजार रुपए तक साल का चार्ज करते हैं। तो ये long term investors and S I P करने के लिए बहुत फायदेमंद है।
दो हज़ार सोलह में फाइव पैसा डॉट कॉम शुरू हुआ था और आज इससे वन पॉइंट फाइव मिलियन से भी ज़्यादा कस्टमर्स जुड़े हुए हैं। फाइव पैसा एप्लीकेशन से equity trading, currency trading, commodity trading, future and option trading, mutual fund investments, यहाँ तक कि गोल्ड में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर अकाउंट ओपनिंग की बात करें तो फाइव पैसा ऐप से आप फ्री में पेपरलेस और हैसल फ्री तरीके से अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, वो भी दस मिनट में। इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए Link से या प्ले स्टोर में जाकर आपको फाइव पैसा का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। उसके बाद अपने डिटेल्स भरनी है और कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, जैसे कि आपका PAN card, Aadhaar card, signature, phone and bank proof. अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं ऑप्शंस एंड डेरिवेटिव्स में तो आपको अपना सैलरी स्लिप की भी जरूरत पड़ सकती है। डीमैट अकाउंट ओपनिंग काफी सिंपल है। आप अगर promo code offer two fifty का यूज करेंगे तो आपको फाइव पैसा ढाई सौ रुपए का गिफ्ट देगा, जिससे कि आप अपनी इन्वेस्टिंग की जर्नी शुरू कर सकते हैं। आपको अपना नाम टाइप करना है, साथ ही साथ आपको अपना email I D, phone number, PAN card, date of birth, bank account number और आपको I F S C code को भी वेरीफाई करना पड़ेगा। अपना पर्सनल डिटेल्स भी आपको देनी पड़ेगी, साथ ही साथ आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा। जब सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे उसके बाद आपको ई साइन करना पड़ेगा। फिर एक से दो दिन में आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। अगर फाइव पैसे की सब्सक्रिप्शन की बात करें तो आपके लिए दो ऑप्शंस हैं जिसे आप ऐड कर सकते हैं और ये ऑप्शनल है। पहला है पावर इन्वेस्टर पैक, जिसमें आपको four ninety nine rupees per month देनी है, जहां पर आपको डिस्काउंट मिलता है ब्रोकरेज में, एडवाइजरी कॉल्स आती हैं एक्सपर्ट से, आपकी जो पोर्टफोलियो है उसकी भी इन डेप्थ एनालिसिस होती है। दूसरा प्लान है अल्ट्रा ट्रेडर पैक, जिसमें आपको फ्री ब्रोकरेज मिलता है और पावर इन्वेस्टर पैक वाली सारी बेनिफिट्स मिलती है, लेकिन साथ ही साथ zero brokerage, equity delivery, ten rupees per order दूसरे सेगमेंट्स में, और आपको डी पी चार्जेस भी देनी नहीं पड़ती है। आप चाहे तो इसे ले सकते हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर है तो आपके लिए फ्री प्लान अच्छा रहेगा। चलिए मैं आपको दिखाऊंगा कि आप फाइव पैसा एप्लीकेशन से किसी भी शेयर्स को बाय एंड सेल कैसे करें। जब आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाता है फाइव पैसा डॉट कॉम में, तो आप सिर्फ पांच स्टेप्स में अपना buy and sell order place कर सकते हैं, जिससे कि आप डिलीवरी या इंट्राडे ऑर्डर भी जल्दी प्लेस हो जाएगा। बाय एंड सेल प्रोसेस को फास्ट बनाने के लिए फाइव पैसा ने लेटेस्ट ऐप वर्जन में क्विक बाय एंड सेल का फीचर्स ऐड किया है। सबसे पहले आप अपने फाइव पैसा मोबाइल एप्लीकेशन में लॉगिन करिए, इंटरेस्टेड शेयर को सर्च करिए और सिलेक्ट करिए। शेयर पे क्लिक करते ही बाय एंड सेल का विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ अपना क्वांटिटी एंड प्राइस डालिए और बाय एंड सेल ऑप्शन को सिलेक्ट करिए और बड़े आराम से आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। इन शॉर्ट, आप आज ही अपना अकाउंट ओपन कराइए फाइव पैसा डॉट कॉम से और अपने सिलेक्टेड कंपनीज के शेयर्स में इन्वेस्ट करिए और अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी आप एक ट्रस्टेड ऐप से शुरू करिए।
आज के वीडियो में हमने सीखा basics of stock market और इसके फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स और स्टॉक्स में आप कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं फाइव पैसा डॉट कॉम के थ्रू। उम्मीद करता हूं कि आपने इस वीडियो से जरूर कुछ नया सीखा होगा। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप रीडिंग, कीप ग्रोइंग।